लेक्सस के आने वाले बिल्कुल ही नई कार ES300H जिसे के दोस्तों आपको बताता हैं कि लेक्सस इंडिया ने सोमवार को बारत में हाईब्रिट इलेक्रोनिक सेडन का अवरन किया है और वेश्विक इस्तर पर पहली बार पेश होने वाली सिर्फ पांच महिनों के बीतर भारत में उसको उतारा गया है इसकी जो केमत है वो तक्रिबन 59.30 लाग की है और एक्षियोरूम की कर बात करें तो भारत के अंदर दोस्तों देश बन में नई ES300H की डिरिवरी जो है और फाले तीन महिनों में ही ताइक जो चुकी है इसके तरद बात करें तो कार लेक्सस के सिगनिचर स्टाल तक पहुच जा चुकी है इसके साथ ही ग्लोबल आर्गिटेक्चर के जी के प्लेटफॉर्म पर निर्मित IS300H के आपको मिल जाता है और ES के इस नई सेडान कार का उत्रश्ट अंदाज और लगजरी कार जो देती है इसमें देखने में अधबुक्त और आराम के मामले में बहुत ही शानदार लगता है लेक्सस इंडिया के प्रेसिजेंट पी बी वेनु कुपल का ये कहना है कि अपने डायमेंड प्रोफोर्मेंस के साथ नई ES300H बहतर शिल्प कोशल डिजाइन और अनावचक इसतर पर एक को सकार सकती है इसके साथी एक्जुविट्र सेडान को पुनपरीपाशित करने के लिए तयार है ये जो पारकी केंदर कोंद को तयार की गई और परतेक यात्रे को एक उतकष्ट अनुबव देने की डिजाइन की गई है ये जो लेक्सिस कार्क में कटवती काफी साथा संबव हो सकती है स्लीम LED हैंड लेम्स विशल एल के आर्क मार्टेट्स के साथ इसमें आपको मिल जाते हैं इसके साथ ही आपको बढ़ता है कि इसके लूक है वो काफी साथा प्रोफेशनल बनाते है अब बात करें यहाँ पर इसके स्पेसिफिक का शिरी तो हम आपको बताते हैं कि ये इसके 300H Euro 6 के अनुरूप के नई हाइबिड इलेक्रोनिक सिस्टम द्वारा संचालित है और इसमें आपको मिल जाती है 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो की 22.37 किलोमेटर का माइलेज देती है इसके साथ ही इसमें आपको मिल जाती है 160 किलोवाट का पावर देने वाली एक कम्प्लीटली मोटर जो की HCK 300 शेनी में 10 एरबेक्स के साथ ही इस्टेट असिस्टेंस और वील सेलिबरिटी कंट्रोल और ब्रेक इन वील सेंसर के साथ एक एंटी थेप्र सिस्टम भी दिया गया है आई होप कि दोस्तों मरदी चैनल के आपको पसंद आए तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और ऐसे ही डेटेस्ट अब्रेट के लिए आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें